साथियों नमस्कार। साथियों आनंद से रहें और प्रकृति के साथ सुरक्षित रहें। साथियों आज मंगलवार का पावन दिवस है तो आज मंगल तो होना ही है और श्री रामचरित मानस व सुंदर कांड के क्रम में परिचर्चा प्रारंभ करने का प्रयास कर रहा हूँ। पिछले मंगलवार को जो परिचर्चा हुई थी वो रामचरित मानस में व सुंदरकांड में अंकों का गणितीय महत्व क्या है, इस पर परिचर्चा हुई थी, लेकिन समय कम हो जाने के कारण वो पूर्ण नहीं हो पाई थी। तो आज समय पुनः मिला है तो एक तो अंकों के आधार पर गणितीय जो क्रम है उसी को आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाता है। प्रश्न कई लोगों ने ये किए हैं कि सुंदर कांड में जो आपने बताया कि आठ चौपाइयाँ हैं, वो कई लोगों को आठ चौपाई मिली नहीं है। आ, एक हमारे शुभचिंतक हैं, उन्होंने कहा मैंने काफ़ी प्रयास किया लेकिन मिली नहीं है, तो कृपया हमको उन चौपाइयों के बारे में विस्तृत जानकारी भी प्रदान करें। तो भाई ये तो बहुत ही चीज़ अच्छी बात है कि पहले सुंदरकांड की सुंदरता तो मालूम पड़े कि सुंदर कांड क्यों है, इसके तो बहुत कारण अभी सामने आएँगे, लेकिन जो सुंदर शब्द का जो शीर्षक, मतलब किसी भी चीज़ में यदि आप देखें तो अधिक से अधिक कौन सा शब्द उपयोग हुआ है, तो श्री रामचरितमानस में सबसे ज़्यादा अगर सुंदर शब्द का कहीं उपयोग हुआ है तो वो सुंदर कांड में हुआ है। अब अपने मूल विषय पर लौट कर आते हैं। देखिए, जो आठ चौपाइयाँ हैं सुंदरकांड की, इन पर एक बार जो है मेरी अयोध्या में श्री बाल मुकुंद संत जी थे, जो कि हमारे जनपद जालौन के रहने वाले थे, जिनकी दिव्यता अद्वितीय थी। उनसे एक बार परिचर्चा हुई, एक बार क्या कई बार परिचर्चा हुई, और उन्होंने जो इन इन, इन चौपाइयों का भाव हमको बताया था, मैं उसी भाव को उसी रूप में शेयर करने का प्रयास कर रहा हूँ, और उससे आप सबको बड़ा ज्ञान भी प्राप्त होगा और काफ़ी आनंद भी आएगा, और सुंदर कांड की इन चौपाइयों का बिल्कुल नया आपको वर्जन मिलेगा। वर्जन जिसे कहा जाए आज की भाषा में, मतलब नई चीज़ आपको प्राप्त होगी, जो आपने सुना जरूर बहुत होगा, बहुत सारे वीडियो सुंदरकांड पर बने हैं, लेकिन जो आज ये चर्चा होगी वो श्री बाल मुकुंद जी साहब के द्वारा, यद्यपि वो वैकुंठ धाम में लीन हो गए हैं और अंत अनंत यात्रा पर वो जा चुके हैं करीब दो साल पहले, लेकिन उनके द्वारा जो बताए गए हमको संवाद हैं वो याद हैं, और मैं उन्हीं को आपको शेयर करूंगा उन्हीं के भाव के अनुसार। देखिए, अब हम आते हैं सुंदरकांड की सबसे पहली चौपाई पर, जिसमें सुंदर शब्द का उपयोग हुआ है।
वो चौपाई है, सिंधु तीर एक भूदर सुंदर, कौतुक कूद चढ़ौता ऊपर, बार बार रघुवीर संहारी, तरकहु पवन तनय बल भारी। इस चौपाई पर यदि आप इसके महत्व, इसकी गुणवत्ता पर नज़र डालें तो ये प्रबंध तंत्र मोटिवेशन के रूप में अद्वितीय चौपाई है। और प्रारंभ से ही इसमें शरीर और मन की स्थिरता पर बल दिया गया है कि सबसे पहले जब आप किसी कार्य की शुरुआत करें तो अपने मन को में पहले स्थिरता कैसे लाएँ और अपने शरीर को उस क्रिया या जो भी आपका एक्शन होने जा रहा है, जो भी आपका कार्य होने जा रहा है, गंभीर कार्य है कि आसान कार्य है, उसके अनुसार शारीरिक मानसिक परिवर्तन को स्थिर कैसे किया जाए, इस पर बल दिया गया है। अच्छा, अब हम थोड़ा भारत की जो सनातन व्यवस्था में पूजा का मूल तत्व है कि भगवान शिव को हम इस जो माउंटेन पर्वत पहाड़ के अंश को तो ही पूछते हैं। अच्छा, इस महत्वपूर्ण प्रसंग में थोड़े भगवान शिव के प्रतीक चिन्ह को हम लाते हैं। चाहे आप काशी विश्वनाथ जाएं या महाकाल जी जाएं या आप सोमनाथ जी जाएं, तो सब जगह आपको पत्थर के अंश की ही तो पूजा आपको करना है। जो भगवान शिव की मूर्ति है वो पत्थर का ही तो अंश हम पूछते हैं। तो वो आखिर ए, मतलब क्या है, वो ए, क्या प्रेरणा हमको देता है? वो प्रेरणा हमको यही देता है कि आप पहले पहाड़ पर्वत माउंटेन की तरह मन बुद्धि शरीर से स्थिर होइए, अपना स्थिरता लाइए अपने जीवन में, अपने मन में, अपने शारीरिक गतिविधियों में, अपनी इंद्रियों में, तब आप कोई भी लक्ष्य को बड़ी आसानी से प्राप्त कर लेंगे। जैसे हनुमान जी लंका के लिए जब निकल रहे हैं तो सबसे दुर्गम उनका लक्ष्य है, उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए भगवान प्रभु हनुमान जी जो है सबसे पहले पर्वत के पर चढ़े, जिससे प्रकृति का संतुलन हो रहा है। और वहीं उन्होंने ये जो साइकोलॉजी, जो हमारा मनोविज्ञान कहता है कि मन और शरीर को आपको किसी लक्ष्य के प्राप्ति के लिए पहले स्थिर करना पड़ेगा। यही इमोशंस हैं, संवेगात्मक जो व्यवस्था है साइकोलॉजी में, वो इसका सबसे प्रेरणात्मक उदाहरण ये है। अच्छा, अभी एक और उदाहरण हम आपको दे रहे हैं और हम आपको रामेश्वरम ले चल रहे हैं। भाई, रामेश्वरम में की स्थापना भगवान प्रभु श्री राम जी ने लंका युद्ध के पहले ही तो की।
तो अपने उन्होंने रामेश्वरम की स्थापना करके अपने उद्देश्य को स्पष्ट किया और अपने शरीर, इंद्री और अपने मनोदशा को युद्ध के, अगले युद्ध के लिए और अगली चुनौती के लिए और लक्ष्य की प्राप्ति के लिए तैयार किया। तो ये सबसे बड़ी प्रेरणा इस पहली चौपाई से हमको प्राप्त हो रही है और जो प्रत्येक आदमी के लिए बहुमूल्य प्रेरणा है। दूसरी चौपाई के समय श्री हनुमान जी समुद्र को कूटकर लंका में प्रवेश कर गए और लंका में प्रवेश करने के बाद उन्होंने लंका की अद्वितीय सुंदरता देखी और तुलसीदास जी ने उस सुंदरता को बहुत ही दिव्यता से वर्णित किया है। देखिए क्या लिखते हैं तुलसीदास जी, जिसमें सुंदर शब्द का उपयोग हुआ है। कनक कोट विचित्र मन कृत सुंदरा यतना घना, चौहट हट सुबट बीथी चार पुर बहु विद बना। देखिए मैंने पहले भी कहा, शुरुआत भी की कि देव संस्कृति और असुर संस्कृति। भाई असुर संस्कृति के सबसे बड़ा अगर कोई प्रतापी हुआ है तो दशकंधर रावण हुआ है, और उसने लंका को प्रकृति से कितनी अच्छी तरह से सजा और संवार रखा था, जिसकी दिव्यता तुलसीदास जी ने और हनुमान जी ने प्राकट्य रूप में की है। तो दूसरा सुंदर शब्द जो है, श्रीलंका में जब हनुमान जी पहुंच रहे हैं और सुंदरता को देख रहे हैं प्रकृति की, तब उन्होंने उच्चारण किया है। तीसरी चौपाई है, श्याम सरोज दाम सम सुंदर, प्रभु भुज कर कर सम दसकंधर। मतलब माता सीता जी जब अशोक वाटिका में थीं और दशकंधर रावण उनको डरवाने के लिए, धमकाने के लिए आया था, तब माता जी ने भगवान प्रभु श्री राम जी की सुंदरता और शारीरिक सौष्ठव का वर्णन किया था। ये चौपाई प्रभु राम जी की सुंदरता से सीधा संबंध रखती है। मतलब प्रकृति परम तत्व की सुंदरता, परमात्मा की सुंदरता का इस चौपाई में विस्तृत महत्व है और वर्णन है। जब माता सीता जी अशोक वाटिका में रावण और राक्षसों के बंधन में थीं, तब रावण दशकंधर को अपमानित करते हुए उन्होंने कहा था कि चंद्रहास तलवार से ये गर्दन मेरी कट जाएगी, लेकिन मैं किसी तरह दबाव या तुम्हारे प्रलोभन में मैं नहीं आ सकती। ये महान प्रेरणा माता सीता जी की सुंदरकांड में श्री तुलसीदास जी ने दिव्य रूप से दर्शाई है। अब हम चौथी चौपाई पर आते हैं जो पूरी तरह से प्रकृति से संबंधित है और वो भी महान दिव्य वृक्ष अशोक से संबंधित है। देखिए, सर्दियों का असर, जलवायु का असर पेड़ पौधों पर भी पड़ता है। इस समय अशोक की पत्तियां सूख गई हैं। खैर, चलिए अपने विषय पे आते हैं कि अशोक के वृक्ष में भगवान प्रभु हनुमान जी छिपकर कैमोफ्लेज करके जाके बैठ गए हैं।
और वहाँ से उन्होंने माता सीता जी के सामने अंगूठी को, सुंदर अंगूठी को डाला है। तब तब जो है मा, मतलब माता जी कहती हैं, तब देखिए मुद्रिका मनोहर राम नाम अंकित अति सुंदर। मतलब जो मुद्रिका अंगूठी है वो अति सुंदर है और माता सीता जी ने उस अंगूठी को देखा। देखिए, एक बहुत साइकोलॉजी है इसमें, प्रबंध तंत्र, मनोविज्ञान का प्रबंध तंत्र की असीम मतलब इसमें पराकाष्ठा है, अगर आप देखें तो। जैसे कोई आदमी दुखी है एकदम से और बहुत निराश है, कुंठा में जीवन जी रहा है और उस टाइम उसको एकदम से अगर आप खुशी सामने रख देंगे या कोई शब्द ऐसा सुना देंगे तो हो सकता है कि उसका ब्लड प्रेशर बढ़ जाए, उसको हार्ट अटैक हो जाए। तो देखिए कितना अच्छा सुंदर तंत्र में प्रबंध तंत्र बताया गया है शरीर के स्वास्थ्य की दृष्टि से, हार्ट की दृष्टि से, कि हनुमान जी ने एकदम से जाके ये नहीं कहा कि हम हनुमान जी के दूत, मतलब प्रभु राम जी के हम दूत हैं या हम आ गए हैं आपको बचाने के लिए। उन्होंने सर्वप्रथम एक पहले एक संवेगात्मक रूप से पहले अंगूठी को वहाँ डाला, जिससे थोड़ा उनका मतलब माता जी का ब्लड प्रेशर, मानसिक संतुलन, मनोविज्ञान की दृष्टि से वो मतलब अपना ध्यान उस अंगूठी पर लगाएँ पहले। और इसके बाद फिर हनुमान जी ने कथा सुनाई है, सुंदर अति कथा, मतलब सुंदर कथा भगवान की पहले सुनाई है। तो ये एक बहुत बड़े प्रबंध तंत्र हैं यदि आप देखें स्वास्थ्य की दृष्टि से और एक प्रबंध तंत्र की दृष्टि से, कि एकदम किसी को व्यक्ति को ना तो खुशी सुनाइए और ना ही किसी को दुख सुनाइए, धीरे से उसको इस इन संवेगात्मक चीज़ों को सुनाइए। इसको अगर साइकोलॉजी में पढ़ें तो इसमें फ्रायड ने बहुत अच्छा इसका डिस्क्रिप्शन किया है इन संवेगों का। देखिए, अब हम पांचवी चौपाई के महत्व पर आते हैं। पांचवी चौपाई है, सुनहु मातु मोहि अतिशय भूखा, लाग देख सुंदर फल रूखा। सभी ने सुना होगा, सभी ने इसको कई बार गाया है और सभी लोग कई कई बार इसे पढ़ भी चुके हैं। देखिए, हनुमान जी का जो मूल लक्ष्य था वो तो यही था, माता सीता जी की खोज करना। ये उनके अन्वेषण और उनकी विवेचना का मुख्य पाठ था। वो उन्होंने विभीषण जी की मदद से पूर्ण कर लिया और अशोक वाटिका में सीता जी को प्राप्त कर लिया और मिल भी लिए, तो मतलब कार्य पूर्ण हो गया। जब कार्य पूर्ण हो गया तब उनको खाने की चिंता हुई। उससे पहले हनुमान जी को खाने की चिंता नहीं थी। तो अब भाई इससे भी बड़ा कोई प्रबंध तंत्र का आपको उदाहरण मिलेगा? आप बहुत सारे ग्रंथों को पढ़ डालिए, और देखिए, मैं इतनी देर से आपको संतरा दिखा रहा हूँ। ये हमारी बगिया में लगा हुआ संतरा है और छोटा सा पौधा है, बहुत ही अच्छी नई वैरायटी का। मतलब मैंने कहा कि जब इस चौपाई को सुनाऊं तो सबको भाई फल भी तो दिखाऊं सुंदर सुंदर, जो देख के हनुमान जी को भूख लगाई और और माता सीता जी से फलों को और बगीचे अशोक वाटिका में जाके भ्रमण करने की उन्होंने परमिशन मांगी। ये छोटी वाली वैरायटी है और वो बड़ी वैरायटी थी। दोनों वैरायटी आपने, हमने आपको दिखा दी। देखिए, ये गिलोय की भी जड़ है, इसलिए फलों को खाइए और आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का सेवन करते रहिए और स्वास्थ्य लाभ अवश्य लेते रहिए। जो स्वस्थ रहेगा वही समझ लीजिए कि सबसे मजबूत प्राणी है इस दुनिया का। देखिए, इसमें अब सर्दियों का टाइम चल रहा है, थोड़े कीड़े वगैरह भी लगने जा रहे हैं, इसमें अब कीटनाशक भी डालना आवश्यक होगा। अच्छा, छठवीं चौपाई पे प्रकाश डालते हैं। देखिए, इसमें सुंदर शब्द आया है और बहुत अच्छा यहाँ वर्णन है और भगवान प्रभु शंकर जी से जुड़ा हुआ है। बार बार प्रभु चाहिए उठावा, प्रेम मगन तही उठब न भावा। ये तो हनुमान जी भगवान उठा रहे हैं और हनुमान जी उठ नहीं रहे हैं उनके चरणों के पास से। ये दृश्य भगवान शंकर जी देख रहे हैं और शंकर जी ये दृश्य देखकर भाव विभोर हो गए, आत्म विभोर हो गए। मतलब उनको फिर आगे ध्यान भूल गए, वो सुध नहीं रही, जैसे कहा जाए सरल भाषा में कि सब कुछ वो भूल गए। तब भगवान शंकर जी ने कहा है, सावधान मुनि कर पुण्य शंकर, लागे कहन कथा अति सुंदर। जहाँ कथा शब्द आया है वहाँ तुलसीदास जी ने अति शब्द का उपयोग जरूर आगे किया है, कथा के आगे। ये एक आप रामचरितमानस में और विशेषता पाएंगे, विशेषकर सुंदरकांड में दो तीन जगह किया है। तो भगवान शिव जो है भूल गए और भूलने के बाद फिर ध्यान लगाकर और भगवान और जो है फिर कथा कहने लगे। मतलब रामचरितमानस जो माँ पार्वती जी को सुना रहे थे तो वो फिर ध्यान लगाकर वो सुनाने लगे। ये इस चौपाई का बड़ा ही विहंगम और बहुत ही सुंदर और मन को प्रफुल्लित करने वाला वर्णन है। देखिए, अब हम आ गए हैं सातवीं चौपाई पर। सातवीं चौपाई की सुंदरता तो सामने जो आप पौधे की सुंदरता देख रहे हैं, इसी से आप अनुमान लगा लीजिए कि प्रभु श्री राम जी ने पूरी अपनी युद्ध उसकी तैयारियाँ पूरी कर ली हैं। पूरा युद्ध कौशल, युद्ध जितने भी आवश्यक वो चीज़ें होती हैं, वो सारी की सारी सब कलेक्ट हो गए हैं। सारे बानर भालू, उनके दल बल, सारे योद्धा आ गए हैं और अब लंका विजय के लिए भगवान प्रस्थान करने वाले हैं। तो ये तुलसीदास जी ने बहुत ही सुंदर ढंग से लिखा है, हरस राम तब कीन्ह पयाना, सगुन भय सुंदर शुभ नाना। मतलब सगुन होने लगे। सगुन का हम हमारे ग्रंथों में बहुत अच्छा डिस्क्रिप्शन है। और देखिए आज आधुनिक काल में भी अब हम बहुत ही बहुत ही आपको ऐसा उदाहरण दे रहे हैं कि आधुनिक अभी का और श्री रामचरितमानस और रामायण धारावाहिक से जुड़ा हुआ कि पूज्य महान संत श्री रामानंद सागर साहब, देखिए इसी तरह से महान लोगों का विवरण अपने आप सामने आ जाता है। यही उनकी महानता है कि हमारी एक छोटी सी वीडियो में भी श्री रामानंद सागर साहब जुड़ गए आज। जब रामानंद सागर साहब रामायण महान सीरियल का निर्माण करने के लिए पहले दिन अपने घर से प्रस्थान करने निकले तो उनका जो गेटमैन था वो उनके पास और उनके बेटे के पास दौड़ के आया, अरे साहब बड़ा वैसा हो गया। उन्होंने कहा क्या हो गया? उनने कहा साहब गेट पर ही गाय ने बछड़े को जन्म दे दिया है। अरे उनने कहा इससे भी ज़्यादा और शुभ शगुन कुछ होगा, चलो अभी शुरुआत कर दो इसी समय, नहीं तो शायद एक दिन आगे की उनकी शुरुआत थी रामायण धारावाहिक बनाने की, लेकिन उसी दिन से उन्होंने शुरुआत कर दी। और देखिए शगुन जब सुंदर होने लगे तो आप ये समझिए कि शुभ समय आपका आ रहा है और शुभ कार्य कोई ना कोई होने जा रहा है। जब तक श्री रामानंद सागर इस पृथ्वी लोक पर रहे, उन्होंने प्रयास किया कि प्रतिदिन गौ गाय की सेवा की जाए और वो हमेशा गाय को महान सम्मान और उनकी सेवा में लगे रहे। अब मैं सुंदरकांड के आठवीं उस चौपाई पर आ गया हूँ जिसमें सुंदर शब्द का उपयोग सीधे रूप में हुआ है। सुंदर शब्द के भावों का और सुंदरता का वर्णन तो अन्य भी चौपाइयों में है सुंदरकांड में, वो तो संख्या जाके चौबीस हो जाती है, लेकिन सुंदर शब्द आठ चौपाइयों में सीधे रूप से आया है। वो आखिरी चौपाई भी अब मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। देखिए आठवीं चौपाई है, सठ सन विनय कुटिल सन प्रीति, सहज कृपन सन सुंदर नीति। सुंदर नीति, सुंदरकांड में आपको नीतियां भी, शिक्षा, ज्ञान, अद्वितीय ज्ञान मिलेगा जो पूरी श्री रामचरितमानस में आपको नहीं मिल रहा है। उत्तराखंड में फिर ज्ञान आपको प्राप्त होगा, लेकिन सुंदरकांड से का जो ज्ञान है वो नीति ज्ञान है और अद्वितीय सुंदरता है। और हम आप सबसे निवेदन करेंगे कि इस चौपाई का जो भाव है वो आप लोग श्री रामचरितमानस से ही सीधे सीधे पढ़ें और उसके भाव को बार बार समझें। ये चौपाई प्रबंध तंत्र की अद्वितीय चौपाई है और नीति की अद्वितीय चौपाई है। और अब कुल मिला के ये है कि किन्हीं किन्हीं लोगों से सुंदर नीति जरा सोच समझ के कहना चाहिए। ये भी एक नीति में ये भी एक दृष्टांत बताया है तुलसीदास जी ने। तो इस चौपाई के लिए अच्छा ये होगा कि आप सभी लोग श्री रामचरितमानस को के सुंदरकांड का अध्ययन भी करें और इसका ज्ञान भी प्राप्त करें। और ये सांसारिक विषयों से संबंधित है और ज़रूर आप लोग पढ़िए सुंदरकांड। और आज फ़िलहाल आठों चौपाइयों का वर्णन अच्छी तरह से हो गया है और आपको ये कैसा लगा हमारा संवाद और हमारी वीडियो हम का उत्साहवर्धन हेतु कमेंट के द्वारा ज़रूर बताएँ। आप लोग कमेंट करने में थोड़ा संकोच कर जाते हैं, संकोच मत करिए। इससे विचारों के विचार क्रिया से ही नए विचार का अभ्युदय होता है। ये एक ग्रंथ भी कहते हैं और हमारा विचार भी है। तो छोटी मोटी जो भी है हमारा हम प्रयास करते हैं उसमें उत्साहवर्धन हेतु अपना कमेंट सही प्रतिक्रिया के रूप में करें जिससे और अच्छा सुधार हो सके। और हर मंगलवार को तो इससे जुड़ना ही जुड़ना है। अच्छा, चूँकि आज जो है अभी हम इस समय जो वीडियो अभी हमारी तैयार हो रही है वो कल तक तैयार हो पाएगी पूरी तरह से। आज राष्ट्रीय बालिका दिवस है, नेशनल गर्ल डे। ये हम सबके लिए बहुत बड़ा प्रेरणात्मक स्रोत है। आज के दिन श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने मह, पहली महिला प्रधानमंत्री जी के रूप में 24 जनवरी को शपथ ली थी और उन्हीं से प्रेरणा लेकर 2008 में तत्कालीन सरकार ने आज महिला बालिका राष्ट्रीय दिवस घोषित किया है। हमारी तरफ से देश की सभी बालिकाओं को, सभी बच्चियों को कोटि कोटि धन्यवाद। और अवश्य सुंदरकांड का पाठ करें। सुंदरकांड महिला प्रधान और स्त्री प्रधान कांड है। इसमें देखिए, किसी भी कांड में आपको दो राजाओं की पत्नियां एक साथ नहीं मिली होंगी। यहाँ पर प्रभु राम जी की पत्नी माँ सीता जी और रावण दशकंधर की पत्नी मंदोदरी। मंदोदरी भी बहुत महान महिला हैं और दोनों लोगों का सुंदरकांड में ही संगम हो रहा है। हनुमान, देखिए, रावण ने अपनी लंका की सुरक्षा व्यवस्था तीन महिलाओं को सुपुर्द की है और वो तीनों महिलाएं सर, मतलब दो महिलाएँ तो श्रीलंका के रावण से संबंधित हैं और एक महिला जो सुरसा माता जी मिली, नाग, नागों की माता जी, वो सबसे पहले परीक्षा के रूप में हनुमान जी को सुंदरकांड में मिलती हैं, क्योंकि देवता लोग जानते थे कि आगे जाके हनुमान जी को स्त्रियों से ही वास्ता पड़ेगा, महिलाओं से ही वास्ता पड़ेगा, इसलिए सुरसा माता रिहर्सल के रूप में आई थी। जब इस विषय पे हम और आगे विस्तृत चर्चा करेंगे इन चौपाइयों पे, तब इसका और अच्छा विस्तृत रूप समझाएँगे। और देखिए, माता सीता जी, त्रिजटा और सिंहनी और निशाचरी और नाग सुरसा सुरसा और मंदोदरी। तो जितने भी रामा, रामचरित मानस की जो महिला प्रधान वो हैं, वो सबका समागम सुंदरकांड में तुलसीदास जी ने किया है। इसीलिए जहाँ नारी और स्त्री और महिला की पूजा जहाँ जिस समाज में होगी, जिस देश में होगी, जिस नगर में होगी, वो नगर, वो देश, वो समाज सब सुंदर बनेगा। ये प्रेरणा है सुंदरकांड की। अब बताइए भाई, इस नव नौ बाल आज के नेशनल गर्ल डे पे इससे बड़ी प्रेरणा और इससे बड़ा मोटिवेशंस हाँ और भी हो सकते हैं, मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन ये बहुत बड़ा मोटिवेशन है और हमारी बालिकाओं को, हमारी बच्चियों को हमेशा आगे आके जो है अपने अधिकार, अपने कर्तव्य के लिए हमेशा जागरूक रहना चाहिए। ये प्रेरणा मिल रही है श्री रामचरितमानस व सुंदरकांड से। इसीलिए मैंने कहा है श्री रामचरितमानस अद्वितीय, अतुलनीय और सर्वोत्तम ग्रंथ है और उसमें सुंदरकांड तो सबसे महान ही है। अब अपनी अपनी विचारधारा है, मेरी विचारधारा ये है, सब किसी की विचारधारा अलग हो सकती है। मैं इसमें किसी तरह का आ, भेद या किसी तरह का अभेद मैं नहीं करना चाहता हूँ। ये हमारी विचारधारा है। और चलिए हमारे चैनल से अवश्य जुड़े रहिए और सब्सक्राइब करिए जो भी आपके मिलने जुलने वाले हैं, और आनंद लीजिए, प्रकृति का भी आनंद, साथ में ज्ञान चर्चा का भी आनंद। धन्यवाद, धन्यवाद, thank you. जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद।